नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं Sujeet Kumar incredible IAS academy में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज का वीडियो जो है ये NCERT का महासंग्राम चल रहा है और इस महासंग्राम में कक्षा 6 की तीसरी अध्याय हम लोग करेंगे। लेकिन अध्याय क्या है उससे पहले हमने आपको प्रॉमिस किया था कि सबसे पहले इसके जो लास्ट में क्वेश्चन दिए गए हैं उसको समझ लेते हैं, ताकि जब पढ़ने लगे तो आपको समझ में आ जाए कि इस क्वेश्चन का आंसर कहां पे छुपा हुआ है और आसानी से समझ में आ जाए। तो आइए देखते हैं सबसे पहला क्वेश्चन जो है आपके स्क्रीन पे, पुरातत्वविदों को कैसे ज्ञात हुआ कि हड़प्पा सभ्यता के दौरान कपड़ों का उपयोग होता था? एक पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन, निम्नलिखित को सुमेल कीजिए, यहां पे है, इसको क्या है, मैचिंग करवाना है आपको, क्लियर है। तीसरा क्वेश्चन, हड़प्पा के लोगों के लिए धातुएं, लेखन, पहिया और हल क्यों महत्वपूर्ण थे, इसको समझाना होगा और बताना होगा। नेक्स्ट जो है चौथा नंबर क्वेश्चन, ये क्या कहता है, इस अध्याय में पक्की मिट्टी यानी कि टेराकोटा, टेराकोटा को ही कहते हैं, पक्की मिट्टी से बने सभी खिलौने की सूचियां बनाओ और इनमें कौन-कौन से खिलौने बच्चों को ज्यादा पसंद आए होंगे उस समय में, वो बताना होगा। नेक्स्ट है, हड़प्पा के लोगों को भोजन सामग्री की सूची बनाओ और आज इनमें से तुम क्या-क्या खाते हो उस पर निशान लगा के समझाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा के किसानों और पशुपालकों के जीवन क्या उन किसानों से भिन्न था जिनके बारे में तुमने पिछले कक्षा में पढ़ा था? अपने उत्तर इस कारण में बताओ। दोस्तों यहां पे थोड़ा देर के लिए चैप्टर पढ़ाने से पहले कुछ बेसिक बातें जो मैं बता दूं। बहुत ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको लिखने में बहुत सारी प्रॉब्लम आती है, लिख ही नहीं पाते हैं, और अगर लिखने बैठ गए तो उनके पास शब्द ही नहीं आता है, और अगर शब्द आ भी गया तो इन्हें समझ में नहीं आता है कि कौन से शब्द, कौन से लाइन, कौन लाइन के बाद स्टेप बाय स्टेप रखा जाए, पता ही नहीं चलता है। ऐसे कंडीशन में ये NCERT आपकी बहुत बड़ी रामबाण काम करने वाली है। इसको नजरअंदाज मत कीजिए, दिमाग से ये बाहर निकाल दीजिए कि कक्षा 6 की हम पढ़ रहे हैं। दिमाग में बस ये डाल लीजिए कि हमें किसी भी हालत में एसडीएम के चेयर पे जाके बैठना है। इसके लिए इस चैप्टर को, इस सीरीज को, इस वीडियो को, हर एक बात को अपने दिल के अंदर ले जाना होगा, चाहे जैसे आप ले जाइए, यह आपकी प्रॉब्लम है। दोस्तों दुख तो तब होता है जब मैंने आपको ग्रुप बना दिया, उसके साथ साथ में हमने आपको यह बताया कि प्लीज इसके जितने भी क्वेश्चन हैं सारे के सारे जो है लिखो और लिख के मुझे दिखाओ। आपने कुछ भी नहीं करते हैं तो ये गलत है ना, सिर्फ पढ़ने से कुछ नहीं होने वाला है, याद रखिए, क्योंकि आपको मेंस देना है, आपको इंटरव्यू देना है, इसीलिए थोड़ा थिंकिंग भी होना जरूरी है और थोड़ा राइटिंग प्रैक्टिस भी होना जरूरी है। पढ़ना तो जरूरी है ही है। इस तीनों को अगर साथ में लेके चलिएगा तभी आपको एसडीएम कुर्सी आपके लिए वहां पे इंतजार करेगी, अदरवाइज आप जिंदगी भर इंतजार करोगे वो कभी मिलेगी नहीं। कर भी है लेकिन दिल की बात है। तो चलिए दोस्तों आज के सेशन पे चलते हैं। क्वेश्चन आज का जो चैप्टर आएगा और उसी में आपको समझाने की कोशिश करेंगे आरंभिक नगर, यानी कि पूरी की पूरी कहानी आज जो है हड़प्पा में निकलने वाली है। पूरी तरीके से हड़प्पा को आज समझते हैं। इससे पहले थोड़ा सा एक क्लू दे दूं, थोड़ी सी एक झलक दिखा दूं कि पिछले कक्षा में हमने आपको क्या बताया कि किस तरीके से आदि मानव के बारे में बताया, कैसे रहना शुरू कर दिए। पहले क्या घुमंतु टाइप के होते थे, खाद संग्राहक होते थे, आखेटक होते थे, शिकारी होते थे, एक जगह खाते थे, उसके बाद दूसरी जगह, फिर तीसरी जगह, करते करते घूमते हुए खाना खाना, रहना, निवास करना, एवरीथिंग करते थे। उसके बाद धीरे धीरे उन्होंने क्या किया, गुफाओं में रहना शुरू किया, धीरे धीरे झोपड़ी में रहना शुरू किया। उसके बाद जो है जमीन के अंदर गड्ढा करके उसके अंदर झोपड़ियां बनाना शुरू किया। उसके बाद आग की खोज हो गई, आग की खोज से ये अपना खाना बनाना शुरू किया। उसके बाद पशुपालन शुरू कर दिए देखते देखते। उसके बाद कृषि भी की व्यवस्था शुरू हो गई। हमने पिछली क्लास में यही सब पढ़ा। औजार जो थी वो पत्थरों की बनी होती थी, उन सारी चीजों के बारे में हमने चर्चा किया। और मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों का प्यार, आप लोगों का कमेंट ये बताता है कि आपको जो है ये सीरीज बड़ा अच्छा लग रहा है। और इसी को देखते हुए आप कैसे देखते हैं ये मुझे पता नहीं है, लेकिन मैं इतना जरूर जानता हूं, मैं आपको दिल से पढ़ाता हूं। और यह सीरीज आपके लिए इतना बड़ा बेनिफिट होने वाला है कि आप किसी संस्था में लाखों रुपया देने के बाद भी आपको ऐसी पढ़ाई नहीं मिलेगी। ये यकीन के साथ कर रहा हूं, गर्व से नहीं कर रहा हूं, ओवर कॉन्फिडेंस से नहीं कर रहा हूं, यकीन और आत्मविश्वास से कर रहा हूं, नहीं मिलती है। जो लोग क्लास किए हैं उनसे जाकर आप पूछ सकते हैं। चलिए आरंभिक नगर शुरू करते हैं और आसानी से देखते हैं कि आज क्या होने वाला है। हड़प्पा की कहानी जाना बेहद जरूरी है। यहां से हर बार क्वेश्चन पूछता है, हर बार आप उठा के देख लीजिए क्वेश्चन पीसीएस में या फिर यूपीएससी में, हर बार क्वेश्चन पूछता है, हर बार गलत होती है। लेकिन आज के बाद जिंदगी में कभी गलत नहीं होगी, जब तक हम इस फील्ड में खड़े हैं हमसे गलत नहीं होगी। आइए देखते हैं। अक्सर पुरानी इमारत अपनी कहानी बताती है। लगभग डेढ़ सौ साल पहले जब पंजाब में पहली बार रेलवे लाइन बिछाई जा रही थी तो इस काम में जुटे इंजीनियर को अचानक हड़प्पा पूरा स्थल मिला, दो जो कि आधुनिक पाकिस्तान में है। इन्होंने सोचा कि यह एक ऐसा खंडर है जहां से अच्छी ईंटें मिलेगी। यह सोचकर वे हड़प्पा के खंडरों को हजार ईंटें उखाड़ ले गए, जिससे उन्होंने रेलवे लाइन बिछाई और इससे कई इमारतें जो है पूरी तरीके से नष्ट हो गई। मतलब क्या है, जब रेलवे लाइन बिछाई जा रही थी पंजाब में, अगर देखा जाए तो पाकिस्तान वाला पंजाब है, याद रखिएगा, वहां रेलवे लाइन बिछाई जा रही थी तो वहीं पे जो है हड़प्पा जो नगर है वो अचानक जब खुदाई हो रही थी तो वहां से ईंटें मिलना शुरू हो गई। तो इंजीनियर ने सोचा कि इतनी अच्छी ईंटें हैं, क्यों ना इसी को ही रेलवे लाइन में लगा दिया जाए, और धीरे-धीरे खुदाई करते करते वो ईंटें जो है रेलवे लाइन में बिछा दी गई। इससे क्या हुआ, बहुत ऐसी हानि हुई। हड़प्पा के बारे में अच्छे तरीके से और भी डिटेल जान सकते थे जो जान नहीं पाए, लेकिन खैर जो भी पता चला। यहां पे एक चीज मैं बता दूं कि हड़प्पा की जो खोज हुई थी वो सबसे ज्यादा नगर की खोज हुई है हिंदुस्तान में, याद रखिएगा। और अगर आपसे पूछेगा कि हिंदुस्तान में कौन से शहर में हड़प्पा के सबसे ज्यादा साक्ष्य मिले हैं तो आपको बताना होगा गुजरात। क्लियर है ना? जो भी अंडरलाइन करता हूं आपसे हार्टली हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, जब आप मेरी ये लेक्चर सुन रहे हैं तो आप अपने पास में पेन और पेपर दोनों एक अच्छी सी कॉपी या डायरी बना लीजिए, जिसमें अंडरलाइन करता हूं, जिसमें यह बताता हूं कि आयोग हर बार क्वेश्चन यहां से पूछता है, उसको जो है स्टार मार्क देके अपने कॉपी में प्लीज लिख लीजिए। प्रीलिम्स के लिए हो जाएगा, मेंस के लिए तो आपको क्वेश्चन मैं लिखवाता ही हूं और वो लिख के आप मुझे दिखाते ही हैं, लेकिन इसके लिए प्लीज लिखने की कोशिश कीजिए, क्योंकि बार बार तो आप वीडियो नहीं सुन पाइएगा ना, लेकिन लिखा रहेगा तो पढ़ तो पा सक पढ़ तो सकते हैं ना। चलिए, इसके बाद लगभग 80 साल पहले पुरातत्वविदों ने इस स्थल को ढूंढा और तब पता चला कि खंडर जो है उपमहाद्वीप के सबसे पुराने शहरों में से एक है। चूंकि इस नगर की खोज सबसे पहले हुई थी, इसलिए बाद में मिलने वाले इस तरह के सभी पुरा स्थल में जो इमारतें और चीज मिली उन्हें हड़प्पा सभ्यता की इमारतें कहा गया। और इस शहरों का निर्माण लगभग जो है सैंतालीस सौ साल पहले हुआ था। याद रखिएगा, हड़प्पा शहरों का निर्माण जो है सैंतालीस सौ साल पहले हुआ था। मतलब क्या है, उसके बाद धीरे धीरे समय गुजरता गया, रेलवे लाइन बिछ गई। 80 साल पहले आज से पुरातत्वविदों ने इस स्थल को ढूंढा, पता लगाया और इसमें जो पुराने शहर थे उसमें से जो भी चीजें खोज के निकली, चाहे इमारतें हों या फिर उसमें बहुत ऐसी चीजें थी, उससे पता चला कि यह शहर का निर्माण जो है सैंतालीस सौ साल पहले हुआ था। मतलब आज से अगर सैंतालीस सौ साल पहले की कहानी हम लोग पढ़ रहे हैं, हड़प्पा। चलिए आइए पहले इसको देख लेते हैं, तो कि यहां से सॉरी यहां से कॉन्सेप्ट क्लियर, यहां से कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। यह नगर आधुनिक कहां पे है? पाकिस्तान के पंजाब, सिंध प्रांत, भारत के गुजरात, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब प्रांत में मिले हैं। और इन स्थलों में पुरातत्वविदों ने अनोखा वस्तुएं मिली है, जैसे मिट्टी के लाल बर्तन जिन पर काले रंग के चित्र बने हुए, मिट्टी के लाल बर्तन मिले हैं जिन पर काले रंग के चित्र उकेरे हुए हैं, मतलब बने हुए हैं, और पत्थरों के बाट, मुहरे, मन के, तांबे के उपकरण और पत्थर के लंबे ब्लेड यहां पे मिले हैं। इन सारी चीजों का जो है साक्ष्य इसके अंदर मिला है। कहां पे? तो हड़प्पा से। अब एक चीज इसमें ध्यान रखना है कि इसके आधुनिक जो है पंजाब में, पाकिस्तान के पंजाब में, सिंध प्रांत में, और भारत के जो है याद रखिएगा गुजरात, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, ध्यान रखना है। ऐसे अगर देखा जाए तो आगे जब और डिटेल से पढ़ेंगे तो ये कश्मीर में भी जाएगा, ये उत्तर प्रदेश में भी जाएगा, ध्यान रखिएगा उत्तर प्रदेश में भी इसके साक्ष्य मिलते हैं। कैसे आगे बताएंगे।
चलिए, इन नगरों की विशेषता क्या थी इसको पहले समझते हैं। इन नगरों में से कई को दो या उससे ज्यादा हिस्सों में विभाजित किया गया है। प्रायः पश्चिमी भाग को छोटा था और इसकी ऊंचाई पर बना था और पूर्वी हिस्सा जो था वो बड़ा था लेकिन निचले इलाके में बसा हुआ था। अब जो है पूरे तरीके से हड़प्पा की कहानी में चले आए कि उस टाइम में किस तरीके से था। अब देखिए इस तरह टाइप से अगर देखा जाए मैप को तो ये उत्तर हो गया, ये दक्षिण हो गया, ये पूरब हो गया और ये पश्चिम हो गया। क्लियर है ना? अब देखिए यहां पे मैप में देखिए पश्चिमी भाग छोटा था, ये पश्चिमी भाग हो गया, ये पश्चिमी भाग क्या था, ये छोटा था और साथ साथ में क्या था, ये ऊंचे भाग में था, मतलब क्या ये ऊंचे स्थान पे था और पूर्वी भाग जो था ये क्या था, बड़ा था लेकिन नीचे भाग में था, इसलिए इसको बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। और निचले हिस्सा जो था वो क्या था, थोड़ा सा नीचा था। अब ऊंचे वाले भाग को पुरातत्वविदों ने नगर या दुर्ग कहा है, ध्यान रखिएगा नगर दुर्ग कहा है, जो कौन से ऊंचे वाले भाग था, ऊंचे वाले भाग किधर थे, ध्यान रखिएगा ऊंचे वाले भाग किधर थे, पश्चिमी भाग छोटा था और ऊंचाई पर था, यानी पश्चिम का भाग जो था वो क्या था, ऊंचाई पे था, और पूर्वी भाग जो था वो क्या था, नीचे पे था लेकिन बड़ा क्षेत्र में था। तो इसी में जो ऊंचाई वाला क्षेत्र था यानी पश्चिमी भाग था उसको नगर दुर्ग कहा जाता था और निचले हिस्से यानी कि पूर्वी वाला भाग होता था उसको कहा जाता था निचला नगर कहा जाता था। दोनों हिस्से की चार दीवारी पक्की ईंट की बनी बनी होती थी, पूरे तरीके से पक्की हुई ईंट की बनी होती थी और इस ईंट में इतनी अच्छी पकी हुई थी कि हजारों साल बाद भी इन दीवारों को खड़ी रही थी। दीवार बनाने के लिए ईंटों की ईंटों की चिनाई इस तरीके से करते थे जिससे कि दीवार जो है खूब मजबूत रह सके, यानी कि इस समय इस टाइम में जो है पक्की ईंट की दीवार बनी जाती बनाई जाती थी और उस टाइम में जो दीवार बनाई जाती थी ना वो हजारों साल तक खड़ी होती थी और आज की दीवार बना के देख लो सौ साल तक खड़ा ना रह सके ना रह सके, क्योंकि उस टाइम में जो ईंटें बनाई जाती थी वो पक्की ईंट की बनाई जाती थी और साथ साथ में इसके अंदर चिनाई की हो, हो जाती थी। चिनाई करने के मतलब क्या होता है, इसमें इस तरीके से चिकनाई से एक दूसरे से चिपकाया जाता था जिससे कि बहुत ज्यादा लंबे समय तक यह मजबूती से खड़ा रह सके। कुछ नगरों में नगर दुर्ग, ध्यान रखिएगा, कुछ नगरों में नगर दुर्ग कुछ खास इमारतें बनाई गई थी। मिसाल के तौर पर अगर देखा जाए तो मोहनजोदड़ो में खास तालाब बनाया गया था जिसे पुरातत्वविदों ने महान स्नानागार कहा था। अगर देखा जाए तो कुछ नगर जो थे उस टाइम में या तो कहिए हड़प्पा सभ्यता या तो सिंधु घाटी सभ्यता, सब इक्वल ही, आगे जाने के बाद सब कुछ बताएंगे, सब इक्वल ही है। अब यहां पे हड़प्पा के टाइम में कुछ नगर ऐसे थे, जैसे इसी के अंदर आपको मोहनजोदड़ो मिलेगा, सुतकोंडा मिलेगा, चाहुंदरो मिलेगा, कालीबंगा मिलेगा, धौलावीरा मिलेगा, लोथल मिलेगा, सारे के सारे नगर इसी के अंदर मिलेंगे। तो इसी टाइम में मोहनजोदड़ो में खास जो था वो तालाब था, जो चर्चा का विषय बना था, जिसको कहा जाता था महान स्नानागार। देखिए आप कई बार आपने लुसेंट में पढ़ा होगा महान स्नानागार कहां मिला है, तो अभी भी कंफ्यूजन रहता, कहां मिला, मोहनजोदड़ो में मिला है या चाहुंदरो में मिला है या धौलावीरा, कंफ्यूजन ही होता था। क्या अब होगा कभी कंफ्यूजन? तनिक सोच के देखिए, बस इस लेक्चर को ध्यान से सुनिए, सारा चीज कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। जिसे पुरातत्व ने क्या कहा, महान स्नानागार कहां मिला था? मोहनजोदड़ो में मिला था। और इस तालाब को बनाने के लिए ईंट और प्लास्टर का इस्तेमाल किया गया था। इसमें पानी का रिसाव रोकने के लिए जो है प्लास्टर का ऊपर जो है चारकोल की परत चढ़ाई गई थी। और इस सरोवर में दो तरफ से उतरने के लिए सीढ़ियां बनाई गई थी और चारों ओर से कमरे बनाए गए थे। अब देखिए यहां पे अगर देखा जाए तो क्या यहां पे साइंस टेक उपयोग नहीं कर सकते हम क्या? अब उस टाइम में क्या है, मोहनजोदड़ो में स्नानागार तो बनाया गया, उसके साथ साथ में ईंट और प्लास्टर का इस्तेमाल किया गया। प्लास्टर का, प्लास्टर का मतलब है कि थोड़ा सा भी अगर ईंट के जगह पे दो ईंटों के बीच में अगर स्पेस रह जाएगा तो पानी रिसना शुरू होगा, इसलिए प्लास्टर का यूज कर दिया गया था। प्लास्टर का यूज कर देने से क्या होगा कि छोटे छोटे छिद्र जो है वो भर जाते हैं, जिससे क्या है कोई भी वस्तु इधर से उधर पार ना कर सके, तो प्लास्टर का उपयोग किया जाता था। इसके साथ साथ में उसके ऊपर और रिस्क होता था तो उसके ऊपर चारकोल लगा दिया जाता था, जिससे कि पूरी तरीके से फिट बैठता था। और साथ साथ में सीढ़ियां भी लगाई जाती थी, इस सरोवर में उतरने के लिए सीढ़ियां लगाई जाती थी, दोनों तरफ से उतरने के लिए सीढ़ियां लगाई जाती थी। और चारों ओर जो है इसमें कमरे बना दिए जाते थे, चारों ओर से कमरे बनाए हुए होते थे। क्लियर हो रही है ना? इसमें भरने के लिए पानी से कुआं, इसमें भरने के लिए जो पानी होता था कुएं से निकाला जाता था, उपयोग के बाद इसे खाली कर दिया जाता था। शायद यहां विशिष्ट नागरिक विशेष अवसरों पर स्नान किया करते थे। कहने का मतलब कि अब अगर स्नानागार मोहनजोदड़ो में बन गया तो ये तो सर समझा दिया, मुझे समझ में आ गया। पानी रिसने के लिए साइंस टेक का आपने बताया, ये भी मुझे समझ में आ गया। लेकिन अब इसमें पानी कहां से लाया जाता था? तो अगर कभी क्वेश्चन इसे पूछ दिया जाएगा कि मोहनजोदड़ो में जो सबसे बड़ा स्नानागार था वो आप जानते थे, उसमें पानी कहां से लाके डाला जाता, क्वेश्चन पूछ देगा, क्या दिक्कत है पूछने में? तो आप क्या बताइएगा? ऑप्शन दे देगा तालाब से, नहर से, कुएं से या फिर नल से, ऐसे एग्जांपल दे देगा और आप फंस जाइएगा। तो ध्यान रखना है कि कुएं से निकाल के उसमें डाला जाता था और हमेशा इसमें स्नान नहीं किया जाता था, किसी विशेष अवसर पे यहां पे स्नान किया जाता था। कोई विशेष ऐसा अवसर होता था, उसी अवसर पे ही यहां पे स्नान किया जाता था। क्लियर हो रहा है ना कॉन्सेप्ट? कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे जरूर कमेंट बॉक्स में दीजिए। हाँ, ये थोड़ी सी बिजी की वजह से मैं आपका जवाब नहीं दे पाता हूं, लेकिन इतना तय है मैं कमेंट सारा पढ़ता हूं, एकदम गारंटी करता हूं। जो सुधार आप करने के लिए मुझे कहते हैं मैं पक्का उसे सुधार करने की हद तक कोशिश करता हूं, जो मुझे लगता है कि सुधार करना चाहिए और यह सही में सुधार किया जा सकता है। अब आते हैं कालीबंगा में। चलिए कालीबंगा में आते हैं। कालीबंगा और लोथल जैसे अन्य नगरों में अग्निकुंड मिले हैं। अब यहां देखिए पीटी पॉइंट ऑफ व्यू से आपका मिल गया पॉइंट। कालीबंगा और लोथल, याद रखिएगा कालीबंगा और लोथल में अन्य नगरों में जो है अग्निकुंड मिले हैं। तो अगर पूछ देगा कि अग्निकुंड कहां मिले हैं इनमें से, ऑप्शन दे देगा Kalibangan, B option Lothal, C option जो है मोहनजोदड़ो, फोर्थ ऑप्शन हड़प्पा। अब दे देगा ऑप्शन इनमें से एक, इनमें से दो, इनमें से एक या एक से दो, या इनमें से कौन। तो आपको ऑप्शन अगर पता है कि कालीबंगा और लोथल से ही अग्निकुंड मिले तो मिले, दीजिए जवाब। तो थोड़ा सा स्टार मार्क करके ये पॉइंट को आप लिख लीजिए। यहां संभवतः यज्ञ के किए जाते होंगे, यह माना जाता है कि यहां जो है इस जगह पे जो अग्निकुंड मिले हैं, इसका सीधा सा मतलब है कि यहां पे अग्नि यज्ञ जो है होता था। हड़प्पा, मोहनजोदड़ो और लोथल, याद रखिएगा, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो और लोथल जैसे कुछ नगर जो है बड़े बड़े भंडार गृह मिले हैं। भंडार गृह का मतलब क्या है? जहां पे अनाज को रखा जाता था, भंडार किया जाता था, बड़े बड़े भंडारण मिला था। कहां पे? हड़प्पा में, मोहनजोदड़ो और लोथल में। एक बार थोड़ा सा देख लेते हैं, आइए आपको एक चीज दिखा देते हैं हम यहां से। मोहनजोदड़ो दिख रहा कहां पे है? अब थोड़ा सा मुझे एक कष्ट कीजिए आप, अब मुझे यह बताइए कि मोहनजोदड़ो कहां है, बस कहां है आप अपना खुद से ढूंढ के मुझे बताइए और कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कीजिए, इतना मैं चाहता हूं। अब देखिए यहां पे चाहुंदरो है, यहां पे क्या है धौलावीरा है, यहां पे क्या है लोथल है, इसी के बारे में तो पढ़ रहे हैं। यहां पे क्या है कालीबंगा है, यही चीज तो देख रहे हैं, कालीबंगा और लोथल। याद कीजिए अभी दो ही चीज तो बताया हूं, जहां से अग्निकुंड मिले हैं, जहां से यह पता चल रहा है कि यहां हो सकता है उस टाइम में यज्ञ भी किया जाता होगा। क्लियर हो रहा है ना कॉन्सेप्ट? चलिए ये जो है महान स्नानागार है, इसके चित्र को एक बार देख लीजिए। यही है महान स्नानागार। हमने आपको इसमें बताया था कि दो तरफ से जो है सीढ़ियां बनाई गई है इसके अंदर आने के लिए, क्लियर है। और चारों तरफ से जो है इसके अंदर जो है कमरे बनाए जाते थे। और यहां पे पानी जो लाया जाता था वो कहां से लाया जाता था? कुएं से लाया जाता था। इसके ईंट के अंदर जो है प्लास्टर के साथ में लगाया जाता था, जिससे कि पानी को रोका जा सके। और साथ साथ में कभी-कभी जो है इसके अंदर चारकोल का भी जो है ऊपर पेड़त चढ़ाया जाता था, जिससे पानी रिस के बाहर ना निकल सके। और यहां पे जो पानी रखा जाता था कुएं के थ्रू इसमें निकल के, ये किसी विशेष अवसर पे ही नहाने के लिए, स्नान करने के लिए रखा जाता था। क्लियर हो रहा कॉन्सेप्ट? कहीं कोई प्रॉब्लम? चलिए, हाँ, मैं आपसे गुजारिश ये जरूर करूंगा कि जितनी मेहनत से इस 45 डिग्री की टेम्परेचर में क्या हालत होती है, कलेजा फटता बोलने वक्त, आप अंदाजा लगा सकते हैं, क्योंकि आप भी एक समझदार आदमी हैं। तो आपसे इतनी जरूर दुआ करता हूं और इतनी उम्मीद भी आपसे करता हूं कि प्लीज हर कोई कमेंट कीजिए, चाहे जैसा लग रहा जैसा सोच रहे हैं, आप दिल की बात जरूर लिखिए हमारे इनक्रेडिबल चैनल पे जाके जरूर लिखिए, क्योंकि आपके लिए अगर इतनी मेहनत मैं कर सकता हूं तो आपका भी तो धर्म और फर्ज बनता है ना कि आप मुझे कमेंट देके हमारी हौसला को बढ़ाइए। चलिए, भवन, नाले और सड़क, इसके बारे में देखते हैं कि उस टाइम में हड़प्पा के कैसे भवन बनते थे, कैसे नाले होते थे और कैसी उनकी सड़क होती थी, उसको थोड़ा सा देखने की कोशिश करते हैं। लेकिन इससे पहले हड़प्पा के नगरों में ईंट की चिनाई किस तरीके से है देख लीजिए। यही है हड़प्पा के नगरों में ईंट की चिनाई किस तरीके से की जा रही है, थोड़ा सा देख लीजिए। इन नगरों के घर आमतौर पर एक या दो मंजिलें होती थी। यहां पे जो घर होती थी ना, वो नगर जो होती थी, यहां पे एक या दो मंजिलें, मतलब क्या है, एक या दो, दो मंजिलें तो होती ही होती थी। घर के आंगन के चारों ओर कमरे बनाए जाते थे। मान लीजिए ये आंगन है, सपोज कीजिए ये आंगन है, तो इसके इधर भी कमरे, इधर भी कमरे, इधर भी कमरे, इधर भी कमरे, इस तरीके से। और बीच में क्या होता था, आंगन होता था। आज भी पुराने पुराने घरों में अगर देख लीजिएगा, आप अपने गांव में जिस क्षेत्र में रहते हैं, जिस राज्य में रहते हैं, वहां पुराने घरों में देखिएगा तो बीच में आंगन रहेगा और आसपास में चारों ओर से कमरे बने हुए होते हैं। तो उस टाइम में हड़प्पा में भी कहीं ना कहीं यही कहानी थी।
चारों ओर कमरे बनाए गए थे और अधिकांश घरों में एक अलग स्नानागार होता था और कुछ घरों में कुआं भी होते थे। मतलब क्या, अधिकांश घरों में अगर देखा जाए तो एक स्नानागार होता था, स्नानाघर, और कुछ जो है कुएं भी होते थे। मतलब हर घर में स्नानागार और कुएं जरूर होता था, मतलब स्नान करने के लिए और कुएं अनिवार्य होता था हर घर में। कई नगरों में ढके हुए नाले होते थे, कई नगर जैसे होते थे जहां पे ढके हुए नाले मिलते थे। इन्हें सावधानी से सीधी लाइन में बनाया जाता था। हर नाली हर नाली में हल्की ढलान होती थी ताकि पानी आसानी से बह सके और अक्सर घरों में नालियों की सड़क सड़कों की नालियों से जोड़ दिया जाता था और बाद में बड़े नालों में मिल जाती थी। और नालों में ढके होने के कारण कई जगह जो है मैनहोल बनाए गए थे जिनके जरिए देखभाल और सफाई की जाती थी और घर, नाले और सड़कों का निर्माण योजनाबद्ध तरीके से किया जाता था। देखिए आज भी ये कहानी आप अपने नगरों में देख सकते हैं। क्या होता था, पूरी नाली क्या होती है, ढकी होती है और एक मैन होल बना दिया जाता है कि अगर पानी रुकी या किसी भी तरीके से पानी आगे नहीं जा पा रही है तो मैन होल को सीधा खोलना है और वहीं से उसका सॉल्यूशन कर देना है। सोचिए उस टाइम में, हड़प्पा के टाइम में, सैंतालीस सौ साल पहले टाइम में जो हो रहा था वो आज इक्कीसवीं सदी में भी आप देखने के लिए मिल रहा है। तो थोड़ा सा कनेक्ट कीजिए ना, मजा आएगा। अगर हड़प्पा में पढ़ा रहा हूं तो आज की जनरेशन जो इक्कीसवीं सदी का है, आप यहां पे अपने आप को जोड़िए, फिर देखिए कि NCERT कितना मजा देने वाला आपको है। अब इसी टाइम में क्या होता था, नाले जो बनाई जाती थी वो थोड़ा सा ढालूनुमा बनाई जाती थी, ढाल जैसी, ताकि पानी आसानी से गिर सके। छोटी नालियां बड़े नालों में जाके मिल जाती थी और बड़े नालों जो है किसी समुद्र, किसी तालाब में जाके वो बह जाती थी, जिससे आसानी से जो है नगर योजना एक अच्छे तरीके से, योजनाबद्ध तरीके से किया गया था हड़प्पा का। क्लियर हो रहा ना? यही था जब आपसे पूछा जाता है कि हड़प्पा नगर की जो नगरें थी, हड़प्पा की जो नगरें थी वो योजनाबद्ध तरीके से थी कि कैसे, तो आप इन सारी बातों को लिख सकते हैं आसानी से। अगर आपको समझ में बेसिक रहेगा तभी तो लिख पाइएगा, अदरवाइज तो हो ही नहीं सकता है। चलिए अब आते हैं इसके नगरीय जीवन में। नगरीय जीवन क्या है? हड़प्पा के नगरों में बड़ी हलचल रहा करती थी उस टाइम में। यहां पर ऐसे लोग रहते होंगे जो खास, जो नगर की खास इमारत बनाने की योजना में जुटे रहते थे। यह संभवतः यहां के शासक थे। यह भी संभव है कि ये शासक लोग को भेजकर दूर दूर से जो है धातु, बहुमूल्य पत्थर, अनुपयोगी चीज मंगवाते थे। शायद शासक लोग खूबसूरत मनकों तथा सोने चांदी से बने आभूषणों जैसी कीमती चीजों को अपने पास रखते होंगे। इन नगरों में लिपिक भी होते थे जो कि मोहरों पर जो है लिखते ही थे और शायद इन चीजों को भी लिखते होंगे जो कि बच नहीं पाई।
कहने का मतलब यह हुआ कि हड़प्पा में उस समय में बहुत हलचल होता होगा, क्योंकि नगर योजना है, नगर बसाई जा रही है, व्यवस्थित तरीके से बसाई जा रही है, तो हलचल तो होना ही होना है। क्योंकि एक गांव को अगर नगर बसाना है तो क्या होगा, आवाज तो होगी ही होगी, हलचल तो होगा होना ही होना, ये तो संभव है। साथ साथ में यहां के जो शासक उस टाइम में हुआ करते होंगे वो दूर दूर तक नगर को बसाने के लिए क्या करते होंगे, बहुमूल्य पत्थरों, अन्य जो है उपयोगी चीजें को मंगवाते होंगे। और साथ साथ में जो खूबसूरत मनके होता था ना, वो सोने चांदी के बने आभूषण, जो आभूषण उसी को मनके कहते थे। जो आपका आभूषण होता था मनके भी होते थे, तीन कैटेगरी के होते थे। आगे हम लोग और डिटेल से पढ़ाएंगे, लेकिन यहां पे जान जाइए, कुछ जो होते थे मनके वो मिट्टियों के बने होते थे, जो गरीब लोग पहनते थे। जो मध्यम लोग के वो होते थे वो किसके बनते थे, वो पत्थरों के या सीप के जो समुद्र में पिलते थे उसके मनके बनाते। और जो रईस होते थे, अमीर लोग होते थे, वो सोने चांदी के जो है मनके, जिसको आभूषण कहते हैं, वो उनके पास में होते थे। कई नगरों में लिपिक भी होते थे जो कि मोहरों पर लिखते थे। लिपिक मतलब अपनी एक लिपि होती थी जो कि मोहरों पे ही लिख दी जाती थी वहां पे, और शायद इन चीजों से लिखने होने से बच पाई थी। अब इसके अलावा नगरों में शिल्पकार स्त्री पुरुष भी रहते थे जो अपने घरों और किसी उद्योग स्थल पर तरह तरह की चीजें बनाते होंगे। ऐसा माना जाता है कि उस टाइम में स्त्री और पुरुष भी उस टाइम में रहते होंगे जो शिल्पकार होते होंगे, जो कि घरों में और किसी उद्योग स्थलों में जो है तरह तरह की चीजें जो है वो बनाते होंगे। और लंबे और लोग जो है लंबी यात्राएं भी उस टाइम में किया करते होंगे और वहां से उपयोगी वस्तु लाते होंगे, और साथ ही लाते ही सुदूर देशों के किस्से कहानियां, मिट्टियों से बने कई खिलौने भी मिलते होंगे जिनसे बच्चे खेलते होंगे। ऐसा माना जाता है कि बहुत सारे लोग दूर दूर से क्या होते थे, सफर तय करके एक जगह से दूसरे जगह पर क्या करते थे, अपनी जो भी वस्तुएं होती थी वो लाते थे और सुदूर क्षेत्र में किस्से कहानियां और या मिट्टी के खिलौने बर्तन जो है बच्चों को खेलते होंगे उस टाइम में। सॉरी, अब थोड़ा सा आते हैं इसमें। अब ऊपर में अगर देखिए तो मोहनजोदड़ो की एक सड़क जिसमें एक बड़ा नाला बना हुआ है और एक कुआं है। बाईं ओर नीचे ओर देखिए तो हड़प्पा की एक मोहरे है, ये देख लीजिए, और एक खास लिपि भी है जहां पे यहां पे लिखी हुई है लिपि। उपमहाद्वीप में पाए गए लेखन और प्राचीनतम उदाहरण विद्वानों ने इसे पढ़ने की कोशिश की, लेकिन अभी तक पता नहीं चल पाया है कि इसका अर्थ क्या है। दाईं दाईं ओर के नीचे पक्की हुई मीटों के खिलौने, और ये जो है दाईं ओर ये पक्की हुई मीटों के क्या है, खिलौने हैं। क्लियर हो रहा है ना, दाईं ओर पक्की हुई मीटों के खिलौने, और यहां पे जो है ये मोहरे हैं जो यहां पे लिखी हुई लिपियां हैं। आज तक किसी भी पुरातत्वविद ने इसको नहीं पढ़ पाए हैं, ये पढ़ने में सक्षम नहीं हो पाए हैं।
चलिए नेक्स्ट आते हैं नगर और नए शिल्प, इसको थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। अब थोड़ा सा पहले इसको देख लेते हैं। ऊपर में दिया है पत्थर के बाट को देखो कितने ध्यान से और उपयुक्त तरीके से बाटों को बनाया गया है। इन्हें चट पत्थर भी बनाया गया था, मतलब क्या इन्हें जो है चट पत्थर भी बनाया गया है, जिन्हें शायद बहुमूल्य पत्थर या धातुओं के तोलने के लिए बनाया गया होगा। मध्य और बाएं में मनके हैं, ये सब मनके जो है आभूषण है। इनमें कार्लियन पत्थर के बनाए गए हैं और पत्थरों को जो है काट कर उसके साथ साथ में तराश कर बनाए गए मनके हैं और इनके बीच में छेद कर दिए जाते हैं, जिसमें धागा को डालकर माला बनाई जाती है, जो कि आप गले में पहन सकते हैं, कानों में पहन सकते हैं, बालियां पहन सकते हैं, कई तरीके का। तो यहां पे एक चीज याद रखिएगा, बाट मतलब होता तौल। अभी भी कहते हैं ना एक केजी दो केजी, तो अगर गांव में चले जाइए बाट कहा जाता है, तो बाट मतलब तौल के लिए होता है और मनके मतलब क्या होता है, आभूषण। ये जरूर ध्यान रखिएगा। चलिए आइए कुछ ऐसी चीजों के बारे में अध्ययन करते हैं जो हड़प्पा के नगरों से प्राप्त हुई है। हड़प्पा के नगरों से प्राप्त हुई है। पुरातत्वविदों ने जो चीजें वहां मिली है उनमें अधिकतर पत्थर, शंख, तांबे, कांसे, सोने, चांदी जैसे धातुओं की बनाई गई है। तांबे और कांसे से औजार, हथियार, गहने, बर्तन बनाए जाते थे। तांबे और कांसे से औजार, हथियार, गहने और बर्तन बनाए जाते थे। ध्यान रखिएगा, तांबे से, सोने चांदी से गहने और बर्तन बनाए जाते थे। यहां मिली सबसे आकर्षक वस्तु में मनके, बाट और फलक होती थी, जो सबसे आकर्षक थी। मनके मतलब आभूषण, बाट मतलब वो जो तौल होती थी, और फलक जो कि चरखुट में ये कटी हुई होती थी। ये जो है सबसे आकर्षक का केंद्र रहा था। हड़प्पा सभ्यता के लोग जो थे वो पत्थरों पर मुहरे बनाते थे। हड़प्पा सभ्यता के लोग जो है पत्थरों की मुहरे बनाते थे और इन्हें जो है आयताकार मुहरों में समानतर जानवरों के चित्र मिलते थे। अब अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछेगा, और क्वेश्चन पूछा हुआ भी है पीसीएस में, कि जो हड़प्पा सभ्यता के लोग होते थे जो मुहरे बनाते थे वो आयताकार होती थी, उस पर किसके चित्र मिले हैं? तो जानवरों के या फिर पंछियों के, पेड़ पौधे के या फिर भगवान के। तो इस तरीके से क्वेश्चन देगा और आपको फंसाएगा। तो इस चीज को यहीं पे कॉन्सेप्ट क्लियर कर लीजिए। हड़प्पा सभ्यता के लोग काले रंग के डिजाइन की खूबसूरत लाल मिट्टी के बर्तन बनाए जाते थे। किसे? तो काले रंग के खूबसूरत लाल मिट्टी बनाते थे, यानी लाल मिट्टी की तो होती थी और साथ साथ में काले रंग से उसमें चित्र उकेरे होते थे। क्लियर हो रहा ना कॉन्सेप्ट? अब कभी किसी लूसेंट को पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है, अगर यहां आपने दिल से जी लिया तो। अब लूसेंट आप खोल के देखिए, देखिए बच्चों की तरह ना लगे तो मेरा नाम बदल दीजिए। प्रॉब्लम है कि आप यहां ना पढ़ के डायरेक्ट लूसेंट पढ़ते हैं और जब एग्जामिनेशन हॉल में बैठते हैं तो यही लूसेंट आपको दगा देके चला जाता है। कंफ्यूजन का मतलब ही होता है दगा देना।
अब आगे की कहानी। संभवतः सात हजार साल पहले मेहरगढ़ में कपास की खेती होती थी। सात हजार साल पहले मेहरगढ़ में कपास की खेती। अब अगर आपसे पूछ देगा कि कपास की खेती के साक्ष्य कहां से मिले हैं, हड़प्पा में कौन से नगर से मिले हैं, अब आप क्वेश्चन में दे देगा ऑप्शन, लोथल में मिले हैं, चाहुंदरों में मिले हैं, राखीगढ़ी में मिली है, मेहरगढ़ में मिली है, या इनमें से किसी में नहीं मिली है। तो आपको बताना होगा कि सात हजार साल पहले मेहरगढ़ में कपास की खेती मिली है। याद रखिएगा, एकदम इस पॉइंट को लिख लीजिए, ध्यान में रखिए, मजा आने वाला है। मोहनजोदड़ो से कपड़ों के टुकड़े के अवशेष जो है चांदी के एक फूलनदान ढक्कन के कुछ तांबे के वस्तुओं से चिपके हुए मिले हैं। यानी कि मोहनजोदड़ो में कपड़े के टुकड़े मिले हैं। अगर मोहनजोदड़ो में कपड़े के टुकड़े मिले हैं तो सीधी सी बात है कि हड़प्पा में कपास की खेती की जाती थी, और कपास की खेती का साक्ष्य कहां पे मिलता है? तो मेहरगढ़ में मिलता है। और कपड़े के साक्ष्य कहां पे मिलता है अगर पूछेगा तो मोहनजोदड़ो में मिला है। याद रखिएगा, फूलदानों में ढका हुआ कुछ तांबे की वस्तु है जिसमें चिपके हुए मिले हैं। पक्की मिट्टी तथा फाइनेंस से बनी हुई तकलियां सूत कताई के संकेत भी देती है। यहां पे जो है सूत की कटाई भी होती है, जिसकी संकेत भी यहां पे हड़प्पा में देखने को मिलता है। क्लियर हो रहा है ना? यहां पे कढ़ाईदार वस्तुएं भी जो है यहां पे दिखाई दी है, मोहनजोदड़ो से मिली हुई है, जो कि कढ़ाईदार तरीके से, मतलब क्या उस पर कढ़ाई की गई है, जो कि इसके साक्ष्य मोहनजोदड़ो से मिली है। अगर पूछेगा तो आपको बताना होगा कि पत्थर की एक मूर्ति है जो मोहनजोदड़ो से मिली है, पत्थर की मूर्ति जिसमें कि कढ़ाईदार वस्त्र पहने हुए दिखाया गया है, जो कि ये फोटो में आप देख सकते हैं खुद ही अपने आंखों से, ये मोहनजोदड़ो में मिली हुई है। हड़प्पा का एक नगर मोहनजोदड़ो वहीं पे मिली गई है, मिली है। क्लियर हो रहा है ना? चलिए, इसमें से अधिकांश वस्तुएं का निर्माण विशेषज्ञों ने किया था। विशेषज्ञ उसे कहते हैं जो किसी खास चीज को बनाने के लिए खास प्रशिक्षण लेता है, जैसे पत्थर तराशने के लिए, मनके को चमकाने के लिए, फिर मुहरों पर जो है पच्चीकारी करना आदि। पृष्ठ 28 पर चित्र को देखो और मूर्ति के चेहरों को आकर्षक ढंग से बनाया गया, उसकी दाढ़ी और मैं इस तरीके से दर्शाया गया है कि इसमें विशेषज्ञ मूर्तियों का काम होता है। मतलब क्या कहने का सीधा सा मतलब है कि किसी खास चीज को बनाने के लिए खास प्रशिक्षण लिया जाता है। अगर कोई टीचर है तो वो शिक्षा का जो है बह, मतलब बहाव करेगा। अगर कोई चित्रकार है तो चित्रों का क्या करेगा, बहार करेगा। अगर कोई संगीतकार है तो गीतों का बहार करेगा। अगर कोई गायक है तो गानों का बहार करेगा। अगर कोई लेखनी है, लेखन शैली में है तो वो क्या करेगा, लेखनों की बहार करेगा। तो उसी तरीके से हर के अपने अपने हैं। पत्थर तराशने वाले पत्थर तराशेंगे, मन के चमकाने वाले यानी कि आभूषण को चमकाने वाले आभूषण चमकाएंगे, मोहरे बनाने वाले मोहरे बनाएंगे। तो सबका अलग अलग था। हर व्यक्ति विशेषज्ञ नहीं हो सकता है। हमें यह पता नहीं है कि क्या सिर्फ पुरुष ही ऐसे कामों में प्रशिक्षण हासिल करते थे या फिर केवल महिलाएं। शायद कुछ महिलाएं भी पुरुष और दोनों मिलकर काम में दक्ष थे। अभी तक यह नहीं पता चला है कि इसमें दक्षता जो है सिर्फ पुरुष ही थे या सिर्फ महिलाएं थी या फिर दोनों थे, लेकिन शायद कुछ पुरुष और कुछ महिलाएं दोनों थी। चलिए, अब आते हैं फेनेंस। ये क्या है? पत्थर और शंख प्राकृतिक तौर पर पाए जाते हैं। पत्थर और शंख दोनों जो है प्राकृतिक तौर पर ही पाए जाते हैं, लेकिन फेंस, ध्यान रखिएगा, फेंस को कृत्रिम रूप से तैयार किया जाता है। बालू और कहिए बालू कहिए या फिर कहिए तो स्फटिक पत्थर के चूर्ण को गाद में मिलाकर उनकी वस्तुएं बनाई जाती है। इसके बाद इन्हें वस्तुओं पर जो है एक चिकनी परत चढ़ाई जाती है और इस चिकनी परत के रंग प्राय जो है नीले और हल्के समुद्री हरे रंग के होते हैं। और फाइनेंस मन के चूड़ियां, बाल या छोटे बर्तन बनाए जाते थे। किससे? तो फाइनेंस से मन के बनाए जाते थे, चूड़ियां बनाई जाती थी, मन के चूड़ियां, बालें और छोटे बर्तन बनाए जाते थे। अब आते हैं कच्चे माल की खोज। अब कच्चे माल की खोज शुरू हो जाती है हड़प्पा में। अब कैसे होगी इसको थोड़ा सा समझते हैं अच्छे तरीके से। कच्चे माल उन पदार्थों को कहते हैं जो प्राकृतिक रूप से मिलते हैं या फिर किसान या पशुपालक इनका उत्पादन करते हैं, जैसे लकड़ी, धातु, अयस्क प्राकृतिक रूप से उपलब्ध कच्चे माल हैं। इनमें फिर कई नई चीजें बनाई जाती है। मिसाल के तौर पर किसानों द्वारा पैदा किए गए कपास को कच्चा माल कहा जाता है, यह कहते हैं। इसके बाद में कताई बुनाई करके कपड़ा तैयार किया जाता है। हड़प्पा के लोग कई चीजें वहां पे मिलते हैं, लेकिन तांबा, लोहा, सोना, चांदी, बहुमूल्य पत्थरों जैसे पदार्थों को दूर दूर तक ये आयात करते थे। कहने का मतलब कच्चा जो माल होता था वो तो प्राकृतिक रूप से कहिए या फिर किसान या पशुपालक इनका उत्पादन करते थे। जैसे क्या हुआ, लकड़ी हो गया, धातु का अयस्क हो गया, इन सबको अलग-अलग चीजें इन सब वस्तुओं से बनाई जाती है। मिसाल के तौर पर अगर कहा जाए तो अगर कपास की खेती की जाती है तो कपास जो है कच्चे पदार्थ हो गया। अब इससे जो है आगे में कन्वर्ट करके इसको बदलाव करके इसकी कताई बुनाई करके इससे कपड़े कपास से निकाल दिया जाता है। और उस टाइम में अगर हड़प्पा में देखा जाए तो तांबा, लोहा, सोना, चांदी, बहुमूल्य पत्थरों का दूर दूर तक जाके ये आयात किया करते थे। आयात और निर्यात तो समझ में आता है कि इसमें भी कंफ्यूजन है। आयात मतलब क्या होता था, आयात और निर्यात ये बताइए पहले, आयात और निर्यात दोनों बताइएगा, लेकिन आपको मैं बता दूं आयात और निर्यात। आयात मतलब क्या हुआ, किसी दूसरे देश से अपने देश में आना, यानी कि आयात हो रहा है। निर्यात मतलब अपने देश से दूसरे देश में जाना, निर्यात होता है। क्लियर हो रहा है ना, समझ में आ रहा है? अगर आयात और निर्यात भूल जाते हैं तो आयात मतलब आया, ऐसे याद रखें ट्रिकी थ्रू, आयात आया मतलब दूसरे देश से आ रहा उसको आयात कहेंगे, और दूसरा जो निर्यात बचा हुआ तो अपने देश से दूसरे देश में जाएगा। क्लियर कॉन्सेप्ट। चलिए नेक्स्ट में आते हैं। हड़प्पा के लोग तांबे का आयात संभवतः आज के राजस्थान में करते थे। यहां तक कि पश्चिमी एशियाई देश ओमान, ओमान से भी तांबे के आयात किया जाता था। ध्यान रखिएगा, कांसा बनाने के लिए तांबे के साथ में मिलाई जाने वाली वस्तु जो टीन होती थी वो आयात आधुनिक ईरान और अफगानिस्तान से किया जाता था। सोने का आयात आधुनिक कर्नाटक और बहुमूल्य पत्थर का आयात गुजरात, ईरान और अफगानिस्तान से किया जाता था। बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी हड़प्पा के लोग जो थे वो तांबे का आयात संभवतः हड़प्पा के लोग जो तांबे का आयात करते थे यानी लाते थे वो जनरली कहां से लाते थे? राजस्थान से करते थे। याद रखिएगा, तांबे की आयात कहां से? तो राजस्थान से हड़प्पा में, याद रखना है। और यहां तक कि पश्चिमी एशियाई देश ओमान से भी तांबे का जो है आयात किया जाता था, पश्चिमी एशियाई देश ओमान से भी किया जाता था। और कांसा बनाने के लिए तांबे के साथ जो मिलाई जाती, कांसा बनाने के लिए क्या किया जाता था? तांबे के साथ टीन को मिलाया जाता है तभी तो बनती है। कांसा बनाने के लिए तांबे और टीन को मिलाया जाता था तो कांसा बनता था। इसके लिए आधुनिक ईरान और अफगानिस्तान से जो है किया जाता था आयात। और सोने का आयात जो है कर्नाटक से और बहुमूल्य पत्थर के लिए गुजरात, ईरान और अफगानिस्तान से किया जाता था। क्लियर? चलिए नेक्स्ट में चलते हैं, नगरों में रहने वाले के लिए भोजन। अब नगर में जो लोग रह रहे हैं उनके लिए भोजन का व्यवस्था कैसे किया जाए? तो लोग जो है नगरों के अलावा गांव में भी रहते थे, वे अनाज उगाते थे। नगर में रहते थे तो रहते थे, साथ साथ में गांव में भी रहते थे। वे अनाज को उगाते थे और जानवरों को पालते भी थे, पशुपालक भी करते थे। किसान और चरवाहा शहरों में रहने वाले शासकों और लेखकों, दस्तकारों को खाने के सामान देते थे। और पौधे के अवशेष से पता चलता है कि हड़प्पा के लोग गेहूं, जौ, दाल, मटर, धान, तिल, सरसों उगाते थे। मतलब क्या है, ये चीज ध्यान रखिएगा, हड़प्पा के लोग गेहूं, जौ, दालें, मटर, धान, तिल, सरसों भी उगाते थे। जमीन की जुताई के लिए हल का प्रयोग नई बात थी। जो जमीन की जुताई की जाती थी वो हल का जो प्रयोग होता वो एक नई बात थी। और हड़प्पा काल में हल तो नहीं बच पाए क्योंकि वे प्राय लकड़ी के बनाए जाते थे, लेकिन हल के आकार के खिलौने मिले हैं। और इस क्षेत्र में बारिश कम होती थी, इस क्षेत्र में जो है बारिश कम होती थी, इसलिए सिंचाई के लिए लोग जो है कुछ इस तरीके से जो है अपनाए होंगे। संभवतः पानी के संचय भी किया जाता होगा उस टाइम में, जरूरत पड़ने पर उससे जो है फसलों की सिंचाई की जाती होगी। और हड़प्पा के लोग जो है गाय, भैंस, भेड़, बकरी पालते थे और बस्तियों के आसपास तालाब, चारागाह होता था, लेकिन सूखे महीने में मवेशियों का झुंड चारा पानी की तलाश में दूर दूर तक जाता था। यह चीज समझना यहां जरूरी है। अब यहां पे क्या है, जमीन की जुताई की जाए, खेती करना है तो जमीन की जुताई करना होगा। उस टाइम में हल का भी आविष्कार हो गया था, लेकिन ये जो होता था ये मिट्टी की बनी होती थी जिसका साक्ष्य नहीं मिल पाता है। आगे चल के हड़प जो है हल के भी साक्ष्य मिलेंगे, आगे बताएंगे। लेकिन लकड़ी से बनाए जाते थे और आकार में खिलौने जो है, खिलौने जैसे इसके आकार भी मिले हैं हल के। अब यहां के बाद में उस टाइम में जो है इस क्षेत्र में जो है हड़प्पा वाले क्षेत्र में जो है बारिश कम होती थी, जिससे सूखा होता था और इसकी सिंचाई के लिए जो है संभवतः पानी का संचय भी किया जाता था।
जिससे कि अच्छे तरीके से फसल की पैदावार हो सके। हड़प्पा के लोग गाय, भैंस, भेड़ और बकरियां पालते थे और बस्तियों के आसपास तालाब, चारागाह भी होता था। जब पालतू जानवर पालते थे तो उसी बस्तियों के अलावा जो है तालाब और चारागाह होता था, लेकिन कुछ महीने मवेशियों का झुंड पानी और चारा के लिए जो है तलाश करते करते दूर तक भी निकल जाया करते थे। वे बेर जैसे फलों को इकट्ठा करते थे, मछलियां पकड़ते थे, हिरन जैसे जानवरों का शिकार करते थे। बेर, ध्यान रखिएगा, बेर जो खाते हैं ना उसके फलों को इकट्ठा करते थे, मछलियां भी पकड़ते थे, हिरन जैसे जानवरों का शिकार भी करते थे। गुजरात में हड़प्पाकालीन नगर के सूक्ष्म निरीक्षण, अब यहां से क्लास फिर से स्टार्ट होती है। गुजरात में हड़प्पाकालीन, चलिए चलिए देखते हैं कि गुजरात में हड़प्पाकालीन नगर के सूक्ष्म निरीक्षण, यहां इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। कच्छ के इलाके में खादिर बेत के किनारे धौलावीरा नगर जो है बसा हुआ था। ध्यान रखिएगा, धौलावीरा नगर बसा हुआ था। यहां साफ पानी मिलता था और जमीन जो है यहां की उपजाऊ थी। धौलावीरा की जमीन जो गुजरात में मिली थी, जहां हड़प्पा सभ्यता के कई नगर दो भागों में विभक्त थे। यहां पे सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता के कई नगर जो थे वो दो भागों में विभक्त थे। वहीं धौलावीरा नगर तीन भागों में बटा हुआ था। अभी तक जो है अगर देखा जाए तो पूरा हड़प्पा दो भागों में विभाजित था, लेकिन धौलावीरा में यह तीन भागों में बटा हुआ था। बहुत इंपॉर्टेंट है, पीटी पॉइंट ऑफ व्यू से नोट डाउन कर लीजिए। इसके हर हिस्से में चारों ओर पत्थर की ऊंची ऊंची दीवार बनाई गई थी। इसके अंदर जाने के लिए बड़े बड़े प्रवेश द्वार थे और इस नगर में एक खुला मैदान भी था जहां पे सार्वजनिक कार्यक्रम आयोजित किए जाते थे। और यहां मिले कुछ अवशेष हड़प्पा लिपि के बड़े-बड़े अक्षरों में पत्थर पर खुदवाया गया है। इन अभिलेखों में संभवतः लकड़ी से जरा गया था और यह एक अनोखा अवशेष है। यहां आमतौर पर हड़प्पा के लेख मुहर जैसी छोटी वस्तुएं पाई जाती। कहने का मतलब यह है कि अभी हम लोग पढ़ रहे हैं हड़प्पा नगर के कुछ सूक्ष्म निरीक्षण। अभी तक हड़प्पा को दो भागों में बांटा गया था, लेकिन पहली बार धौलावीरा नगर में जो हड़प्पा तीन भागों में बटा हुआ मिलता है। तीन भागों में धौलावीरा में बटा हुआ मिलता है, जहां पे क्या देखिएगा कि चारों ओर ऊंची ऊंची दीवार बनाई जाती है, बीच में जो है एक बड़े प्रवेश द्वार बनाए जाते जो नगर के अंदर खुलता था, और बीच में ही सामने एक मैदान होता था जहां पे सार्वजनिक कार्यक्रम का आयोजन किया जाता, जहां सारे लोग मिलते थे। और यहीं से कुछ अवशेष हड़प्पा के लिपि के बड़े-बड़े अक्षरों में मिले हैं, जहां पत्थरों पे खुदा हुआ है, लेकिन अभी तक संभव नहीं हो पाया है कि इसे पढ़ा जा सके। चलिए इसके साथ साथ में गुजरात के खंबात की खाड़ी में मिलने वाली साबरमती की एक उपनदी के किनारे बसा लोथल नगर। अब आते हैं लोथल पे। एक ऐसा स्थान पर बसा था जहां कीमती पत्थर जैसे कच्चा माल आसानी से मिल जाता था लोथल नगर से, गुजरात के। कहां पे? तो खंबात की खाड़ी में जो है बसने वाली।
मिल जाता था और इन पत्थरों में शंखों, धातुओं की बनाई हुई चीजों के एक महत्वपूर्ण केंद्र था। और इस नगर में एक भंडार गृह भी था। इस भंडार गृह में कई मुहरें, मुद्रांकन और या कहें तो मुहरबंदी, गीली मिट्टी की दबाने से बनी कई छाप मिले हुए हैं। कहने का मतलब ये कि गुजरात के खंबात की खाड़ी में मिलने वाली जो साबरमती की एक उपनदी के किनारे बसा हुआ शहर जो था, नगर था उस समय के हड़प्पा का, वो लोथल नगर था। एक ऐसे स्थान पर बसा था जहां पे कीमती पत्थरों जैसे कच्चे माल आसानी से मिल जाता था और इन पत्थरों के शंख धातुओं से बनाई गई चीजें एक महत्वपूर्ण केंद्र स्थान था लोथल। इसी नगर के में जो एक भंडार गृह भी मिला है और उस गृह में कई मोहरें और साथ साथ में मुद्रांकन या कहें तो मुहरबंदी जो कि गीली मिट्टी पर दबाने पर बनती थी छाप। अगर गीली मिट्टी पे अगर दाब दीजिएगा हाथ से प्रेशर तो वैसा ही छाप बन जाएगा, उसकी जो है एक मुद्रांकन मिली हुई है। अब लोथल का बंदरगाह, ध्यान रखिएगा, लोथल का बंदरगाह एक बड़ा तालाब लोथल के बंदरगाह रहा होगा जहां समुद्र के रास्ते आने वाले नावों रुकती थी और संभवतः यहां पे माल को चढ़ाया या उतारा जाता था। मतलब क्या, लोथल के पास में ही जो है यहां पे क्या होता था ये, और ऐसे भी जानते हैं कि लोथल में ही बंदरगाह भी था, ये भी आपको कंफर्म है। आगे चलने के बाद और क्लियर बताएंगे जैसे जैसे आगे बढ़ता जाएगा। यहां पे क्या होता था, माल को चढ़ाया जाता था और उतारा जाता था यहीं पे लोथल में ही, क्योंकि समुद्र के किनारे था। अब यहां पे एक इमारत मिली है जहां संभवतः मनके बनाने का काम होता था। पत्थरों के टुकड़े, अध बने मनके, मनके में बनाने के उपकरण को तैयार मनके से भी यहां किया जाता था। मतलब क्या है कि यहां पे एक इमारत बनी है जहां पे आभूषण बनाने, मनके बनाने का काम होता था, जहां पे अध बने मनके हैं, मनके बनाने वाले उपकरण भी है, यहीं पे तैयार मिला हुआ है। अब क्या मुद्रा यानी कि मुहर की मुद्रांकन या मुहरबंदी, ये क्या है, इसको समझते हैं। मुहरों का प्रयोग सामान से भरे उन डिब्बों या थैलियों को चिन्हित करने के लिए किया जाता होगा जिन्हें एक जगह से दूसरी जगह भेजा जाता था। थैली को बंद करने के लिए उसके मुहाने पर गीली मिट्टी की पोत और उन पर मुहर लगाई जाती थी। मुहरों की छाप की मुहरबंदी कहते थे। कहने का मतलब क्या है, दूसरी जगह से अगर मोहरों को एक स्थान से दूसरे स्थान, मोहरों का मतलब समझ में आ रहा है ना या नहीं, अभी तक बताऊं या नहीं समझ में आ रहा, तो याद रखिए अभी समझ लीजिए। मोहर का मतलब क्या होता है कि एक देश से, एक राज्य से अगर आयात निर्यात करते हैं तो बदले में क्या देना पड़ता है, पैसा देना पड़ता है। एक राज्य से दूसरे राज्य में अगर करते निर्माण तो क्या होता है, पैसा देना पड़ता है। अगर एक देश से दूसरी जगह है तो डॉलर देना पड़ता है उसके बदले में। तो यहां पे मुहर आदान प्रदान किया जाता था। अगर एक देश से दूसरे, जैसे मिस्र की सभ्यता है तो अगर वहां से कर रहे हैं, मेसोपोटामिया से कर रहे हैं, तो वहां से आयात निर्यात करने के लिए मुहरें दी जाती थी, भारत की मुद्रें वहां रखी जाती थी। और अगर मेसोपोटामिया जो है सिंधु सभ्यता से अगर, या कहीं हड़प्पा सभ्यता से कोई चीज अगर खरीद रहा तो उसके बदले में वो मुहर यहां छोड़ जाते थे।
अगर आप छाप टूटी हुई नहीं होती तो इन्हें साबित हो जाता कि सामान जो है छेड़छाड़ नहीं हुई है। अगर टूटी नहीं होती तो। अब सभ्यता का अंत का रहस्य क्या है? अब लास्ट कंडीशन पे पहुंच गए, सभ्यता का विकसित कर दिए, सभ्यता में क्या क्या इंपॉर्टेंट, क्योंकि सिक्स स्टैंडर्ड का है ये, यही नहीं खत्म होने वाला। जैसे जैसे आगे बढ़ेगा सेवंथ एट्थ में और डिटेल से हम लोग पढ़ेंगे, घबराने की कोई जरूरत नहीं है। बस एक बार छोटा छोटा एक बार जो है पकड़ लेते हैं कि क्या क्या कहां कहां है, क्योंकि जैसे जैसे सीरीज बढ़ता जाएगा, स्टैंडर्ड बढ़ता जाएगा, आपका समझ भी उसी तरीके से बढ़ता हुआ चला जाएगा। दिमाग पे जोर नहीं लेना है, जो क्वेश्चन कहें वो जरूर बना के मुझे दिखाइए। सभ्यता के अंत का रहस्य क्या था? आइए सभ्यता के अंत का रहस्य देखते हैं। लगभग उनचालीस सौ साल पहले एक बड़ा बदलाव देखने को मिलता है। उनचालीस सौ साल पहले अचानक लोगों ने नगर को छोड़ दिया। लेखन, मुहर, बाटों का प्रयोग बंद हो गया। दूर दूर तक कच्चे माल का आयात काफी कम हो गया। मोहनजोदड़ो में सड़कों पर कचरे के ढेर बनने लग गए। मोहनजोदड़ो की सड़कों पर जल निकासी प्रणाली जो धीरे धीरे नष्ट होने लगी, सड़कों पे झुग्गी नुमा घर बनाने जाने लगे। अब जो है जो व्यवस्थित तरीके से घर बन रहे थे वो झुग्गी नुमा बनने लगे। यह सब क्यों हुआ कुछ पता नहीं। कुछ विद्वानों का कहना यह है कि नदियां ही सूख गई। अन्य का कहना है कि जंगलों का विनाश हो गया था, इसी के कारण ऐसा हो सकता है। ईंट पकाने के लिए ईंधन की जरूरत पड़ती थी। इसके अलावा मवेशियों के बड़े-बड़े झुंड, चारागाह, घास वाले मैदान समाप्त हो गए थे। कुछ इलाकों में बाढ़ आ गई थी। ज्यादा संभावना यही जताया जाता है कि हड़प्पा के विनाश का कारण जो था वो बाढ़ ही था। ज्यादा सत्य यही माना जाता है। लेकिन इन कारणों को स्पष्ट नहीं हो पाया। आज भी कारण जो है ये अस्पष्ट ही है। सभी नगरों के अंत कैसे हो गया? क्योंकि बाढ़ और नदियों के सूखने का असर कुछ ही इलाकों में हुआ होगा, कुछ इलाकों में हुआ होगा। और कई बार मोहनजोदड़ो में भी यह बताया जाता है कि कई बार जो है नदियों से डूब चुका है नगर और फिर से निकला, एक दो बार डूब चुका है। तो कहीं ना कहीं यह सही प्रमाण भी लगता है कि हो सकता है कि बाढ़ की वजह से ही जो है हड़प्पा का अंत हुआ होगा। ऐसा लगता है कि शासकों के नियंत्रण समाप्त हो गए होंगे। कुछ लोगों का ऐसा भी लगता है, कुछ इतिहासकार ये भी बताते हैं कि शासक का नियंत्रण यहां पे जो है समाप्त होने लग गया हड़प्पा में। जो भी हुआ हो, परिवर्तन का असर बिल्कुल साफ दिखाई देता है। आधुनिक पाकिस्तान के सिंध और पंजाब की बस्तियां उजड़ गई थी। कई लोग पूर्व और दक्षिण के इलाकों में नई और छोटी बस्तियों में जाकर बसना शुरू कर दिए थे। इसके अलावा 1400 साल बाद नए नगरों का विकास हुआ। इनके बारे में तुम अध्याय 5 और 8 जब आगे पढ़ाएंगे तो हम आपको समझाने की कोशिश करेंगे। थोड़ा सा अन्यत्र इसको भी देख लेते हैं। अपने एटलस में मिस्र को ढूंढो, जाइए मिस्र को निकालिए अपने एटलस में। नील नदी के आसपास के इलाकों को अगर छोड़ दिया जाए तो मिस्र का अधिकांश भाग जो है वो रेगिस्तान है। लगभग 5000 साल पहले मिस्र के शासन करने वाले राजा सोना, चांदी, हाथी दांत, लकड़ी, हीरे जवाहरात लाने के लिए अपनी सेनाएं दूर दूर तक भेजी जाती थी कि जाओ हीरे लाओ, सोने लाओ, जवाहरात लाओ, चांदी लाओ, जाओ दूर दूर तक। सेनाएं दूर दूर तक भेजी जाती थी और बड़े बड़े जो है मकबरे बनाए जिन्हें पिरामिड के नाम से जाना जाता है।
राजाओं के मरने पर उनके सबों को उन्हीं पिरामिड में दफनाकर सुरक्षित रखा जाता है और इन सबों को जो है ममी कहा जाता है। जो ममी आप कहते हैं ना, यही सब का जो लाश का एक ढेर बन जाता है ना, पिरामिड में बदल जाता है, इसी को ममी कहा जाता है। उनके सबों के साथ में उनकी चीजें दफनाई जाती है। इनमें खाद्यान्न, पेय, वस्त्र, गहने, बर्तन, वाद्य यंत्र, हथियार, जानवर शामिल होते थे कि भाई उस जन्म में, अगले जन्म में इनको ये सारी सुविधाएं मिलेगी, इसलिए उनके सब के साथ में ये सब भी दफना दिए जाते थे। सेवक और सेविका को भी दफना दिया जाता था। उस टाइम में जो नौकर नौकरानी होती थी उनको भी उसमें दफना दिया जाता था। ये सोच के कहीं ना कहीं अंधविश्वास था कि ये जो लोग जो हैं ऊपर में जाके इनकी सेवा करेंगे। दुनिया के इतिहास में सबों को दफनाने की परंपरा को देखते हुए मिस्र सबसे ज्यादा धन दौलत खर्च किया जाता था। उस टाइम में दुनिया में सबसे ज्यादा सबों को दफनाने में सबसे ज्यादा खर्च किया जाता था धन दौलत। अब आज के डेट में भी अब देख ले तो कम से कम हिंदू रीति रिवाज में तो देखने को मिल ही जाता है कि दान की परंपरा, इसको ही कहते हैं, दान की परंपरा ही कहते हैं। तो ये जो थी पूरी की पूरी हड़प्पा की कहानी थी। मैंने जो क्वेश्चन दिया हूं तो आपसे हार्टली रिक्वेस्ट है कि प्लीज क्वेश्चन को लिख के मुझे जरूर दिखाइए और ग्रुप मैंने एनटीपी जो बना दिया हूं NCERT का, उसमें जरूर डालिए, ताकि आपका जो लेखन शैली है मैं देखूं तो देखूं, साथ-साथ में जो भी NCERT के ग्रुप में लोग जुड़े हुए हैं सारे को देखने का मौका मिल सके। और दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो, आपसे हार्टली रिक्वेस्ट है कि अगर आप वीडियो देखते हैं तो आपका धर्म और आपका फर्ज बनता है, आपको मेंस लिखना होगा, तो प्लीज कम से कम दो तीन लाइन जरूर कमेंट कीजिए। इतना तो आपसे मुझे कहने का जरूर हक बनता है। और साथ साथ में दोस्तों आपसे हाथ जोड़ के गुजारिश है कि इस वीडियो को जितना ज्यादा हो सके, जितने भी ग्रुप है उसमें जरूर शेयर कीजिए। इसलिए नहीं क्योंकि मुझे पैसा मिले, इसीलिए क्योंकि सारे लोग जो है बड़े शहरों में आके नहीं पढ़ सकते हैं, नहीं है उनके पास में पैसा। तो कम से कम हम अगर आपकी हेल्प करते हैं तो आपका भी एक धर्म बनता है कि आप आगे हेल्प कीजिए उन लोगों को जिनके पास में पैसा नहीं है। शायद ये देखने के बाद में शायद वो भी एसडीएम की कुर्सी पे जाने के लिए उतना डिजर्व करते हो और आपके बदौलत उस चेयर पे बैठ सकें। थैंक यू, नमस्कार।